अलो बच्चो, लेट्स रीट इस कोशन, दा कोशन सेज एट, वू अमंग दा पॉलोविंग वास फर्स इंस्पेक्टर जनरल फारेस्ट इन इंडिया, कोशन पूचा है कि इन चारो आप्शन में से हमारे सबसे पहले इंस्पेक्टर जनरल फारेस्ट कौन थे, इंडिया गे, चारो आप्शन दिये गें, धिक, सबसे पहला आप्शन है हमारे सामने डायतिक बैंडरी, दूसरा आप्शन है जान दोसन, तीसरा आप्शन है नागुरुंदरी, and फूर्थ आप्शन है ननाभ दी अवर, तो इसको जानने से पहले, हम सबसे पहले अपनी की कंसेप्ट के बात करेंगे तो मैं आपको बताता हूँ कि डायटिक ब्रेंडिस कौन थे, डायटिक ब्रेंडिस कौन थे, डायटिक ब्रेंडिस was a German expert who was called for advice by the Britishers and Brandis formulated new forest rule and Brandis also set up Indian forest tech services in 1864 देखो, डायटिक ब्रेंडिस कौन थे, यह एक German expert थे जिनको किसके advice पर बुलाए गया था, Britishers होगे advice पर Britishers होगे advice पर बुलाए गया था, ताकि यह forest की proper management कर सके तो जब ब्रेंडिस आये इंडिया के अंदर, तो ब्रेंडिस में क्या करा Indian forest rule formulated करे और उन्होंने एक Indian forest services भी बनाया था, और यह Indian forest services कब बनाया था, उन्होंने 1864 के अंदर, अब according to the question, हम से question पूचा गया, कि भाई, इंडिया के first inspector general of forest कौन थे, तो कौन होंगे? Dietrich Bandis, तो कौन होंगे? Dietrich Bandis, तो कौन थे, Dietrich Bandis was made first inspector general of forest in India by British Air, question पूचा था, कि inspector general of forest कौन थे, तो यह होंगे हमारे Dietrich Bandis, option A, मतलब Dietrich Bandis, I hope you understand it well, best of luck.